नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे आज के आपके राशिफल के बारे में। दोस्तों, आज आपका राशिफल कैसा रहने वाला है, आज हम इसके बारे में आपको विस्तार से बनाएंगे। दोस्तों, आज आपके सब काम बनेंगे, लेकिन आपको क्या सावधानी बरतनी है, किन किन बातों का ध्यान रखना है, आज हम इसके बारे में भी आपको बताएंगे। दोस्तों, आज के दिन के पहले भाग में सभी कार्य निर्विघ्न पूर्ण होंगे। स्वास्थ्य उत्तम रहेगा। सामाजिक क्षेत्र से मान सम्मान की प्राप्ति होगी। धन लाभ होने से आर्थिक रूप से अधिक सक्षम बनेंगे। आवश्यक कार्य दोपहर से पहले पूर्ण करने का प्रयास करें। इसके बाद सभी कार्य में व्यवधान आने लगेंगे। जहां से लाभ की संभावना है वहां से निराशा मिलेगी। फिर भी मानसिक रूप से विचलित नहीं होंगे। परिजनों का स्नेह एवं सहयोग मिलता रहेगा। घर के बुजुर्ग की सेहत खराब होने के कारण थोड़ी असहजता बनेगी। संतानों के विषय में शुभ समाचार मिलेंगे। दोस्तों, आज का दिन आपके अनुकूल रहने वाला है। सरकार की तरफ से लाभ के संकेत है अथवा थोड़े प्रयास के बाद लटके सरकारी कार्य में सफलता अवश्य मिलेगी। कार्य क्षेत्र से दोपहर के बाद आकस्मिक खुशखबरी मिलने से आनंदित रहेंगे। धन का खर्च अधिक रहेगा परंतु व्यर्थ नहीं होगा। अविवाहितों को विवाह के प्रस्ताव मिलेंगे। नए संबंध बनने की पूर्ण संभावना है। घर के बुजुर्ग आपके ऊपर कृपा बनाए रखेंगे। अधिकारियों अथवा अन्य वरिष्ठ लोगों से आसानी से काम निकालेंगे आज आप। दोस्तों, आज का दिन आपके भाग्य उदय कारक रहेगा। घर एवं बाहर आशा से अधिक सहयोगी वातावरण मिलने से लगभग सभी कार्य निर्विघ्न पूर्ण होंगे, परंतु उधार संबंधित व्यवहारों के कारण थोड़ी चिंता भी रहेगी। नौकरी पेशा जातकी की कार्य कुशलता के लिए प्रशंसा होगी। थोक अथवा कमीशन के व्यवसाय से अधिक लाभ मिलेगा। धन लाभ प्रचुर मात्रा में होने से आप खुश होंगे। घर की महिलाएं आप पर प्रसन्न रहेंगी। दाम्पत्य जीवन का भरपूर आनंद लेंगे। बाहर घूमने में उत्तम भोजन सुख मिलेगा। आलस्य से बचे। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ दिशा रहेगी उत्तर, शुभ अंक रहेगा सात और शुभ रंग रहेगा पीला रंग। दोस्तों, आज आपके लिए शुभ समय रहेगा प्रातः सात बजकर पंद्रह मिनट से दोपहर के बारह बजकर तीस मिनट तक और अशुभ समय रहेगा शाम के सात बजकर दस मिनट से रात के नौ बजकर पंद्रह मिनट तक सम, का समय आज आपके लिए अशुभ रहने वाला है। इस समय में आप कोई भी शुभ काम ना करें। धन्यवाद।